स्कूल का नाटक पेपा की क्लास एक नाटक करने वाली है लिटल रेड राइडिंग हुड सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है उन्हें घर में प्राक्टिस करनी होगा पेपा होगी लिटल रेड राइडिंग हुड ममी पिग ने पेपा को तयार किया है और डाडी पिग पेपा की प्रैक्टिस में मदद कर रहे हैं तो बताओ पेपा, तुम्हें क्या बोलना है? मैं हूँ लिचिल रेड राइडिंग हूँ बहुत अच्छे, उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ मैं दादी से मिलने जा रही हूँ शाबश पेपा डाडी डॉग बनेगा बड़ा भेडिया दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं मैं हूँ बड़ा भेडिया कि बोलने के बाद हसना नहीं डानी तुम्हें डरावना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ मैं हूँ एक बड़ा पुरा भेडिया और मैं तुम सबको खा जाओंगा हाँ देखा हाँ सच मुझ बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है नहीं तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये मैं तुम्हें बखा दूँगा बुरे भेडिये शाबाज पेड्रो रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है मैं क्या बोलू ममी देखते हैं नातक के शुरवात में बड़ा बुरा भेडिया तुम्हें अलमारी में बन कर देगा नातक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा स्कूल में नाटक देखने सभी आए हैं आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं दे लिटल रेज राइडिंग होड तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज कलाकारों की फोटो लेना मना है ऐसा मत कीजिये और अब शिरू करते हैं हमारा नाटक दाधी घर पर है पर ये मैमान कौन है मैं हूँ बड़ा बुरा भेड़िया क्या बात है दाने ओहो, आगे क्या बोलना है ये दानी भूल गया दाधी, आप अलमारी में चले जाओ अलमारी में जाओ पड़ा बुरा भेड़िया दाधी बनने की नकल कर रहा है मैं हूँ लिटिल रेड राइडिंग हुड मैं दाधी से मिलने जा रही हूँ शावाश पेपा टाधी, आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए ओहो, सौरी पेपा, जारी रखो मैं अपने दाधी से मिलने जा रही हूँ तुम मेरे दाधी के तर नहीं दिख रही हो तुमारे आखे कितनी बड़ी है तुमारे दाध कितने बड़े है तुम मेरे दाधी नहीं हो तुम एक बड़े बुरे भेड़िये हो बचाओ कोई बचाओ, बचाओ पर देखो, यहां कौन आया है ये है शिकारी पेद्रो बचाओ कोई बचाओ बिलकुल सही वक्त पर शिकारी पेद्रो पेद्रो थोड़ा शरमीला है पेद्रो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलू हाँ प्लीज तुम बहुत ही सराती बेरिये हो मैंने आपको बचा लिया दाजी तांक यू शाबज शाबज बहुत अच्छे पेद्रो, तुमने बहुत अच्छा किया तुम बिलकुल मेरे जितने अच्छे थे तुम बहुत अच्छे क्लोई का कट पुटली का खेल पैपा और उसका परिवार अंकल पिग आंटी पिग और कजिन क्लोई से मिलने जा रहे हैं उछे लगता है अंकल पिग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे डाडी पैग आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहि पर सही तो है अंकल पिग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर-जोर से खराटे मार कर सो जाते हैं ये ऐसे पैपा जोर्ज मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ चीक है डाडी पैपा और उसका परिवार अंकल पिग और आंटी पिग के घर पहुँच गए हैं हेलो आंटी पिग हेलो अंकल पिग हेलो कैसे हैं बेलकुल ठेक हो तुम कैसे हो अंकल पिग डाडी पिग के भाई है क्लोई पिग पैपा और जोर्ज की बहन है हेलो क्लोई हेलो पैपा हेलो मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है हमारे लिए रुको यह है मेरा नया कटपितली यानि पपेट थियर्टर मेरे टैडी ने मेरे लिए बनाया है वाँ मैंने दो पपेट पहले ही बनाया है इसका नाम है क्लोई हेलो मैं हूँ क्लोई पेग हेलो पेपा मैं हूँ अंकल पेग क्लोई क्या मैं और जॉज भी पपेट बना सकते हैं हाँ क्लोई पपेट की आंखे पेंट कर रही है मैं मू बनाओ हाँ बनाओ मेरा नाम पेपा है जोर्ज तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है डाइनसार क्या डाइनसार जोर्ज हर चीज के लिए डाइनसार ही कहता रहता है ठीक है डरावना डाइनसार पपेट बनाते है क्लोई जोर्ज के लिए डाइनसार बना रही है इसे नुकीले दाच चाहिए ऐसे, डरावना डाइनसौर लॉच तयार है, आ रहे है खाने के बाद हम सब को पपेच्छो दिखाएंगे अंटी पिग में खाने में नूडल्स बनाये है यह नूडल्स तो बहुत ही स्वादिष्ट है अब तक के सबसे बेस्ट नूडल्स तुम दोनों भाई-भाई हो, यह पता चल रहा है हर चीज में एक जैसे है क्या मतलब है तुमारा? हम बिलकुल अलग है पेपा जोर्ज और मैं सब को एक पपेच्छो दिखाने वाले है बहुत अच्छे, तयारी हो जाए तो पताना पपेच्छो मज़ा एगा पपिट शो शुरू होने वाला है हेलो, मेरा नाम है क्लोय अर मैं हूँ पेपा खेररररररररर एक डाईनस॓र तराउना डाईनस॓र क्या बात है, बELIद अच्छे बच्छो बहुत अच्छे मैं हूँ अंकल पिग हेलो अंकल पिग हेलो पेपा हो-हो-हो, यह तो बिलकुल आप की तरह लग रहा है? लग रहा है, उन्होंने मेरा पेट बहुत बड़ा बना दिया हो-हो-हो, मुझे मेरा लंच पसंद आया अंकल पेग, क्या आप आप सो जाएंगे और हमेशा की तरह खराटे मारेंगे? क्या मतलब है तुम्हारा ? डाड़ी कहते हैं कि आप हमेशा सोते हैं और जोर से खराटे मारते हैं, ऐसे तुम्हारे डाड़ी सही कहते हैं, मैं सच मुझ खराटे मारता हूँ डाड़ी पेक, आपका अंकल पेक के बारेमे ऐसा बात नहीं बोलना चाहिए थे मुझे नहीं लगता ये दोनों कुछ भी सुन रहे होंगे डादी पेग और अंकल पेग सो गए हैं पाता चल रहा है दोनों भाई भाई हैं यह क्या हुआ यह क्या पपेच्छ अभी तक शुरू नहीं हुआ पीच पर पेपा और उसका परिवार बीच पर जा रहा है पेपा और जॉर्ज को बीच पर जाना बहुत पसंद है कितनी सारी चीजे हैं याद रखना लॉटते वक्त हमें सब कुछ सांट लेकर जाना है तॉलिये, पीच बैग, छाता, बालतियां और ये बीच बॉल शाबाश, अब खेलना शुरू करने से पहले थोड़ा सा संस्क्रीम लगाते हैं धूब बहुत तेज है, इसलिए पेपा और जॉर्ज को संस्क्रीम लगाना पड़ रहा है कलो इस बीच बॉल से खेला जाए बड़ी उचलती है कितना अच्छा बीच बॉल है जॉर्ज, तुम बॉल फेको और मैं असे पकड़ूंगी अब जॉर्ज, तुम पकड़ो जॉर्ज छोटा है, इसलिए बॉल नहीं पकड़ सकता कोई बात नहीं जॉर्ज, क्या तुम्हे और पेपा को समंदर में तेरना है तद चलो अपने वाटर विंग्स पहन लो अब तुम तयार हो, वाटर विंग्स में तुम बहुती स्मार्ट दिखते हो मेरी बारी, मेरी बारी हो गया अब तुम पानी में जा सकते हो फानी ठंदा है ये बहुत या चार गर्म है अराम से आप इनी शुरुवात की डाडी पे अब और कितना छिड़कोगी प्लीज डाडी अब चलो ठीक है ये ये पेपार जोर्ज डाडी पिक को रेत में छुपा रही है अराम से हो गया अब आप नहीं निकल पाओगे मेरा सर थोड़ा गर्म हो रहा है क्या मुझे स्ट्रॉःट मिलेगी ठीक है पहले प्लीज बोलिये प्लीज मुझे स्ट्रॉःट मिलेगी हाँ जरूर मिलेगी डाडी प्लीज अब ठीक है अब मुझे थोड़ी नींद आ रही है जोज चलो रेत का महल बनाते पैपा जोज रेत के महल बना रहे है जोज पहले रेत को बालची में डालते ऐसे फिर बाल्टी ओ को उल्टा करते हैं और ऐसे करते हैं फिर बाल्टी को उठाते हैं, देखो बन गया, एक रेत का महल, बन गया, और एक रेत का महल, पैपा, जोर्ज, घर जाना है, अपना सारा सामान लेकर आओ, चलो देखें कि हम कुछ भूले तो नहीं, तौलिये, पीच बैग, छाता, और पीच बॉल, सब कुछ ले लिया, याद आया, हम हैट भूल गए, त्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् साफ सपाई करना पेपो जोज अपने कमरे में अपने खिलोनों के साथ खेल रहे हैं जोज चलो गुडिया डाइनसौर्स के साथ खेलते हैं वो क्या है एक बयंकर राक्षस है डाइनसौर यह डाइनसौर है बचाओ बचाओ डाइनसौर्स बाहर के कमरे में अख़बार पढ़ रहे है ममी पिक अपनी किताब पढ़ रही है बचाओ वो क्या कर रहे हैं डाइनसौर्स पेपा जोज क्या चल रहा है यह इतना शोर कैसा बचाओ यह क्या हो रहा है कितना शोर कर रहे हो और फर्ष पर यह कितना सामान पढ़ा है इस पर गिर किसी को चोट लग सकती है कोई सचमच गिरा है और उसे चोट भी लगी है अरे बचारे डाडी पिग अब चलो बच्चो थोड़ी साफ सफाई कर ले पर मामी हम गुडिया और डाइनसार से खेल रहे हैं सफाई करने के बाद तुम खेल सकते हो पर यह तो सारा जोर्ज का सामान है अच्छा सचमच तो यह जोर्ज का ही खुबसरा ड्रेस होगा है ना नहीं शायद थोड़ा सा सामान मेरा है तो चलो मैं सफाई करने में जोज की मदद करूँगा और मामी पेक पेपा की क्यूना हम रेस करें लड़कियों लड़कों के बीच बहतरीन आइडिया है देखते हैं पहले सफाई कौन करता है एक, दो, तेन हम जीत रहे हैं नहीं, बिलकुल नहीं यह रहा ओ, यह क्या है टेरी, मैं तुम्हें कब से डून रही हूँ जल्दी पेपा, टेरी को अपने खिलोने के बखसे में रखो डाल दिया अब यह किताबे बढ़िया यह क्या है यहाँ दाइनिसार सही कहा, डाइनिसार की किताब है यह जोज की पॉप अप किताब है यह टाइरानिसारस रेक्स है टाइरानिसारस रेक्स सही कहा तो यह तो प्रांटसारस है प्रांटसारस बिलकुल सही और यह है ट्राइसेराटॉप्स तैसे रेटाप्स सही कहा जोर्ज जोर्ज को डाइनसुर्ज बहुत पसंद है जोर्ज आपने सफाई करना रोक दिया है आप रेस हार जाओगे अरे हां रेस हार जाओगे चलो जोर्ज ये किताब वापस रख दो जेड़ी आप ठीरे दीरे सफाई कर रहे है हम जीद गए हम जीद गए हम सब जीद गए देखो कमरा कितना साफ लग रहा है कितना साफ कमरा है सबको शाबासी मामी अब जब हमने कमरा साफ किया है तो क्या हम गुडियों डैनोसार से खेल सकते हैं हाँ अब तुम अपना खेल शुरह कर सकते हो येपी मेरे सारी गुडियां कहा है, मिस्टर डाइनसार कहा है, मिल गई, दाइनसार, ये डाइनसार है, बचाँ, बचाँ, कमरा फिर से गंदा हो गया, चलो, थोड़ी देर के लिए तो साफ था, दादा पेग की बोट, दादा पेग, पेपा और जॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं, तुम्हारा स्वागत है, प्यारे बच्चों, पेपा, जॉज, चलो, लाइफ जैकेट्स पहन लो, दादा पेग की बोट पर पेपा और जॉज को लाइफ जैकेट्स पहनने ही पता है बच्चों इस बोर्ट का क्याप्टन मैं हूँ आय आय कैप्टन जब क्याप्टन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी छोड कर कापटन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते बेलकुल नहीं कैपटन जोर्ज जंडा लेराओ पेपा बेल बजाओ आय आय कैप्टन जादी पेग वील सम्हालो आय आय कैप्टन चलो चलते हैं तेज चलो जायद आपको थोड़ा दीरी चलाना चाहिए तुमने सही कहा दादी पिग मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग तेज चलिए ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे देखिए एक और बोट यह दादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएंगे कैसे हो डानी और दादा डॉग कैसे हो डादा पिग हलो डानी हलो पैपा दादा डॉग दादा पिग के बेस्ट फ्रेंड है हुह मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट आभ ही भी तैर रही है दादा डॉग वो तु «तु merely पुराणी है» यह पुराणी बोट नहीं जंग लगी बालते से ज्यादा तेज चलती हैं, दादा पिग अच्छा, तो चलो समुद्री डॉग, रेस लगा कर देखते हैं हरने के लिए तयार हो जाओ, पाने पेग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिक कहा आपने पहले उन्हें समुद्री डॉग कहा, दादा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उसते पहले सौरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस्ट दादा पिक को सौरी बोलिये वो आपके बेस फ्रेंड है ना नहीं, वो पानी पिक है और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुद्री डॉग, अगले ब्रिज तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक, दो, तीन तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पानी बेक समुद्री डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पड़ सकते हैं जीत गया ओ यह क्या दादा पिक की बोट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की कैप्टन दादा शाद मेने कुछ जाधा ही तेज चला दी हम वापस घर केसे जाएंगे वो देखिए दादा डॉग दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग स अपनी बोट को नहीं खचवाना मैंने उस पाने पिक को खीचने के लिए पूछा भी नहीं क्या आप दोनों कभी बड़े होंगे दादा पिक अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें समुद्री डॉग कहा दादा दादा पिक को सौरी बोलिये न मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें पानी पिक कहा बहुत अच्छे दादा डॉग, क्या आप हमें खीच कर घर तक ली जाएंगे? और ये करने में मुझे बहुत ही खुशी होगी, मैडम. इसे पकड़ो, क्याप्चन. आल राइट, स्किपपॉ. दादा डॉग दादा पिक के बेस्ट फ्रेंट है. दादा डॉग दादा पिक की बोर्ट को खीच कर घर ले जा रही है. सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि मैं रेस चीट गया. दादा पिक, शहरारती दादा पिक. फेपा, बेल बचाओ. आयाय, कैप्टेन. शॉपिंग. पेपा और जॉज शॉपिंग के लिए जा रहे हैं. पेपा और जॉज को शॉपिंग पसंद है. जॉज को ट्रॉली में बैठना बहुत पसंद है. और पेपा को भी. दाडी, क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ? तुम इस ट्रॉली के लिए बहुती बड़ी हो, पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो, अरे वाह, देखो हमारी लिस्ट में चार चीज़े हैं, टमाटर, नूडल्स, प्यास और फल, मैं सब ढून लूँगी, इस तरफ, पेपा और जॉच को शॉपिंग बहुत पसंद है पेपा, पहले हमें टमाटर लेने हैं, मुझे दिख गए, मुझे दिख गए, ये देखो टमाटर ममी, शाबाश पेपा, एक, दो, तीन, चार, अब उन्हें च्रॉली में डालो, मुझे टमाटर मिल गए, शाबाश पेपा, टमाटर, लिस्ट की एक चीज मिल गई, अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है? नूडल्स! डूडल्स! सही कहा जोज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं. डूडल्स! नूडल्स पेपा जोज का पसंदीदा खाना है. अब ये नूडल्स कहां पर मिलेंगे? मुझे दिख गए! इस तरह! नूडल्स! देखो, ममी, ये रहे नूडल्स! शाबबाश, पेपा. अब चलो, जल्दी से इने ट्रॉली में डालो. जीक है, ममी! टूडल्स! जोज, इसे कहते हैं नूडल्स! तूडल्स! अब लिस्ट में आगे क्या है, पेपा? चिप्स! चिप्स तो लिस्ट में नहीं है. हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं, पेपा. जरा याद करो. मुझे नहीं याद आ रहा, डाड़ी. क्ये तुम्हें याद है, जोज? डाइनिशॉर! डाइनिसॉर? जोज, यहाँ पर डाइनिसॉर नहीं मिलता, बुद्दू. नहीं जोज, लिस्ट पर अगली चीज है, प्याज. प्याज, अभी याद आया. ममी ये रहे. शाबाश. एक, दो, तीन, चार, प्याज. शाबाश. अपने लिस्ट की लगभग सारी चीजे मिल गई. लिस्ट की बस एक ही चीज बची है. पौधा, क्या ये लिस्ट में है? नहीं नहीं, जोज. लिस्ट पर आखरी चीज फल है. आओ. कोई बात नहीं, जोज. तुम फल चुन सकते हो. फल कहां है? वह पर. वहाँ सेब हैं, केले हैं, संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी. कौन से फल नहीं, जोज? सेब? संत्रे? केले? तर्बूज. इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं. टमाटर, नूडल, प्यास, तर्बूज, चॉकलेट केक. चॉकलेट केक? चॉकलेट केक? क्या ये लिस्ट में है? पैपा, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं, मामी. जोज, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं. मैने भी तो नहीं रखा. फिर किसने रखा? मुझे लगा पुडिंग के लिए अच्छा होगा डाड़ी पेग शरारती डाड़ी सॉरी लेकिन यह कितना यमी लग रहा है न यमी तो लग रहा है हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था छोक्राट केग हुराइ मेरी बर्दे पार्थी आज पेपा का बर्थ डे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्दे है जोर्ज उठो मेरा बर्दे आज मेरी पार्थी है और डाड़ी जादू दिखाने वाले है जल्डी चलो जोर्ज ममी और डाड़ी को उठाते है ममी पिग और डाड़ी पिग अभी भी सो रहे हैं उठीए मेरा बर्दे उठीए कितने बजे हैं? बहुत देर हो गई है सुभा के पाज बजे हैं हाँ, पूरा दिन खतम हो रहा है चलो, तुम्हारे बर्दे की तैयारी करते हैं येपई ममी पिग, डाड़ी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थडे पेपा क्या है इसमें? गुडिया का ड्रेस मैं से टेडी को पहनाती हूँ आप सब को थांक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था, ये टेडी एक लड़की टेडी है ओ डाडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया आड्रेस पसंद है थांक यू कोई बात नहीं टेडी, बस असे खराब मत करना तुमें पता है आज क्या क्या होने वाला है? हाँ, मेरे बद्ध पाठी में मेरे दोस्त आ रहे हैं और डाड़ी जादू दिखाने वाले हैं हो, हो, किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डाड़ी है तुम सब को बताओगे कि मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद्बाजाओ हाँ, अद्भुत जादूगर डाड़ी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे हैं मेरे दोस्ता आ गए यपी पेपा के दोस्ता आ गए गांडी कैट, सुजी शीप, डाडी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पुनी हेलो दोस्ता आ गए पेपा चलो बच्चो पार्टी शुरू हो रही है डाडी पिग जादू का शो करने वाले है पेपा, याद है ना तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक अबराकाडाबरा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम में से किसी की मदद चाहिए मैं, मैं, मैं मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्ची, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सूजी शीप देखो सूजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब मैं पीछे मुड़ जाओंगा तब तुम्हे मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ आबरा का जाबरा तुमने चुनी पिली नई आबरा का जाबरा नीली? नई आबरा का जाबरा लाल? हाँ, सही जवाब हुर्ये भुर्तु जादुकर डारी, आपने तीनो रंग बता दिये पैपा इसी को बताना नहीं क्या एक और जादु देखना चाहो? हाँ, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादुई शब्द बोलो अबरा का डाबरा अबरा का डाबरा अब अपनी आखे खोल दो हुर्ये मेरा बद केक मौमबतियां बुझाओ पैपा हुर्ये हुर्ये पैपा तभी को ठैंक यू ये मेरा सबसे अच्या बद्दे था प्लेग्राउंड पैपा और जोज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में है कैंडी काट और पेड्रो पोनी क्लाम्बिंग फ्रेम पर है रुबेका राबिट सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइट पर खेल रहे है पैपा जूले पर जूल रही है मामी मामी जूला जूलाओ ना तुम तैयार हो हां मुझे बहुत उच्छा जाना है वी और उपर मामी जूले पर जूलना है अब तुमारी बारी जूलाओ कसकर पकड़ो मैं जूज को जूलाओंगी जूज को धीरे से जूलाना पैपा जी मामी कसके पकड़ना जूज क्वी ओहो पैपा ने जूज को बहुत जोर से जूला जूलाया जूज को ये विलकुल पसंद नहीं पेपा, तुम्हें पता है जोज को उचाए से डर लगता है सॉरी जोज चलो वहाँ खेलते हैं हलो सुजी, हलो डानी हलो पेपा तुम सब गलत करे हो, जूलने का सही तरीका ये है पीछे रहो, एक, दो, चलो मेरी तरब देखो, मैं पंची की तरह उड़ रही हूँ मैं फस गई हूँ पेपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें धोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा पेपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे है मा हुरेइ तैंक यू दोस्तो जोर्ज, क्या तुम्हें क्लाइमिंग फ्रेम पर खेलना है क्लाइमिंग फ्रेम बहुत उची है George को उचाई से डर लगता है सॉरी, George अच्छा, चलो, स्लाइड पर खेलते हैं स्लाइड, येपी पैपा को स्लाइड करना बहुत पसंद ए सब को स्लाइड करना पसंद है पामी, डारी, मुझे देखिए एग, दो, चलो, ये जोज को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जोड़ ये थोड़ा उंचा है ठीक है मैं तुम्हें उपर चड़ा देता हूँ ओफो ये भी जोज के लिए बहुत उंचा है टरो मत जोज मैं साथ में स्लाइड करता हूँ डाड़ी आप इस स्लाइड के लिए बहुत बड़े हैं कुछ भी मत कहो पेपा मैं इतना भी बड़ा नहीं हूँ चलो पीछे हटो एक दो तिर डाड़ी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बात है धारी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हां शायद थोड़ी हसी आ सकती है हां में आपको नीचे धकेलना होगा जोर्ज को डाड़ी के पेट पर उचल कर अच्छा लग रहा है जोर्ज को अब उचाए से बिल्कुल डार नहीं लगता डाड़ी फोटो लगा रहे हैं ममी पेग और डाड़ी पेग के पास पेपा और जोर्ज का एक नया फोटो है हमें इस प्यारे से फोटो को दीवार पर लगाना चाहिए मुझ पर छोड़ दो मैं इस घर में सब में माहिर हूँ आपको यकीने आप ये कर सकते हैं बिल्कुल मैं दीवार पर सिर्फ एक किला मार के ये फोटो उस पर टांग दूँगा बहुत अच्छे मैं जा रही हो दादी और दादा पिक से मिल ले मैं आपको बाद में मिलती हूँ और प्लीज कच्रा करके मत रखना कच्रा बाई बाई क्या पोटो लगाने में आपकी मदद करें डाड़ी पहले तुम देखो तभी तो ठीक से सीख पाओगे पहले नापने के लिए टेप लेते हैं और एक पैंसिल यहाँ पर मैं एक किला मारूंगा तीवार मत तोर देना डाड़ी अब मुझे ज़रूरत है एक हटोड़े की और एक किले की पीछे हट जाओ बच्चों और देखो मैं कैसे काम करता हूँ डाड़ी पे गब दीवार में कील मारने वाले हैं कि दीवार मत तोर देना डाडी कुछ भी बोलती हो पेपा कितना आसान है ऐसा नहीं होना चाहिए था डाडी पे कि वज़े से दीवार में बड़ी दरार आ गई डाडी आपने दीवार तोर दी एक छोटी दरार ही तो है यह फोटो ने छिपा देगी देखा हो गया मुझे काम करते हैं इसे निकालते हैं और यह दरारे भर देते हैं कच्रा मत करना डाडी कुछ भी बोलती हो पेपा आजाओ बहर जल्दी ओ डाडी अब आपने सच मुझ दीवार तोर दी आपको लगता है मामी को पता चलेगा हम शायद पता चल ही जाएगा चली करो जोड वो क्या कर रहे हैं जाडी हम आपको देख सकते हैं डाडी पिक को मुमी पिक के घर लोटने से पहले दीवार को ठीक करना होगा एक एट दे दो डाडी पिक ने पहले एटों से दीवार को ठीक कर दिया देखा हो गया फिर डाडी पिक ने एटों पर प्लास्टर लगाया देखा कितना आसान है फिर डाडी पिक ने दीवार को पेंट किया हो गई ना पहले जैसी दीवार पहले जैसी हो गई पर घर में गंदगी फैल गई अरे नहीं, मम्मी आने से पहले सारी सफाई कर देते हैं पहले टैडी पिग ने पेपा और जॉज को नहलाया फिर पेपा ने फर्ष को साफ किया और टैडी ने सावान जगा परख दिया मामी ममी पिग वापस आ गई मामी मम्मी आ गई सुनो, अब ऐसे दिखाओ जैसे कुछ हुआ ही नहीं हेलो हेलो वैसे आप क्या कर रहे थे और कुछ भी तो नहीं हाँ, मैं देख रही हूँ कि आपने कुछ भी नहीं किया आप तो दीवार पर फोटो लगाने वाले थे सारी हड़बड़ी में डाड़ी पिक फोटो लगाना भूली गए ओब देखिये, मैं कोई एक्सपर्ट तो नहीं हूँ पर ये काम तो बहुत आसान है हो गया बड़ी ही आसानी से लगा दिया पर जब आपने किया तो बहुत मुश्किल लग रहा था डाड़ी है ना पेपा कहा था ना किसी को बताना नहीं हवा महल पेपा और उसका परिवार बाहर घूमने जा रहे हैं पेपा जोर्ज आज हम हवा महल देखने जा रहे हैं हवा महल क्या है डाड़ी ये एक महल है उची पाहडी पर जोर्ज को महल अच्छे लगते हैं हवा महल एक बहुत ही बोरिंग जगे लगती है नहीं पेपा तुम्हें पसंद आएगा हवा महल के उपर से सब सुन्दर दिखता है और तुम्हें दादा और दादी पिक का घर भी देख सकता है वा चले चले मैं मैप पढ़ूंगा और ममे बिग गाड़ी चलाएंगे सोच लीजे डाडी पिक मैप पढ़ने पर आप खो जाते हो और चिर्चिडे हो जाते हो हम गुम नहीं होंगे और मैं चिर्चिडा भी नहीं होंगा हवा महल हमा रहे हैं क्या हम आप प interest है अब ही नहीं ओ क्योँ ना हम कोई गेम खेले जी डाडी हम पहचान हो क्या खेलते हैं पहले मैं पूछाँगा डाड़ी पिक किसी चीज के बारे में क्लू देंगे और दूसरों को ये पहचानना है कि वो क्या है मैं अपनी छोटी छोटी आँखों से कुछ लाल देख रहा हूँ, बताओ लाल, मेरी ड्रेस, ये लाल है नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीं गाड़ी सही जवाब, अपने लाल गाड़ी मेरी बारी, मैं अपनी छोटी आँख से कुछ नीला देख रही हूँ जॉर्ज की नीली शुर्ट नहीं नीले रंग का गाड़ी में कुछ है नहीं, हार गए? हार गए आकाश, नीला आकाश, मैं जीत गई डाड़ी पिग, क्या आपको पता है हम कहा है? मुझे बिलुकुल पता है हम कहाँ पर हैं अब ये रास्ता मैप की रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है ओ डाड़ी पिग, हम खो गए हैं हम नहीं खोए हैं तो हम यहां से हवा महल तक कैसे पहुँचेंगे? जरा एक मिनिट रुको सुनीए, हम दादा और दादी को फोन करते हैं दादा और दादी पिग को फोन करने की कोई सरुषत नहीं मैं ले जाओंगा हवा महल चाहे पुरा दिन लग जाए पर हमारे पास पूरा दिन नहीं है हलो, दादा पिग बोल रहा हूँ दादा पिग, हम हवा महल तक पहुचनी के रास्ते में खो गए हैं क्या डाडी पिग नक्षा पढ़ रहा है हाँ, डाडी पिग मैं पढ़ रही है और अभी थोड़े चिर्चिडे हो गए है मैं चिर्चिडा नहीं हुआ यह सबसे अच्छा रास्ता है जब तक तुम्हें अपने सामने ऊपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं में रोड पर चलते जाओ थैंक यू दादा पेग हमें में रोड पकड़ कर हवा महल तक पहुचना है जैसा मुझे लगा था देखो, क्या वो हवा महल है हाँ, वही है हवा महल चलो गाड़ी चलो गाड़ी, तुम चड़ सकती हो हुरे पेपा और उसका परिवार हवा महल पहुच गए वाँ, ये कितना उच्छा है चलो अंदर चले उफर से नीचे का नजरा बहुत सुन्दर दिखेगा वाँ जरा नजारा तो देखो मामी, क्या वो दादी दादा का घर है हाँ, वही है कितना दूर है चलो, अब दूरबीन से देखते है क्या मैं पहले देख सकती हूँ, प्लीज ठीक है, लेकिन उसके बाद जॉर्ज को देखने देना वाँ दूरबीन से सबकुच ज़्यादा बड़ा दिखता है मुझे दादी और दादा दिख रहे है देखो जोज दादी एक, दादा एक जोज दादी और दादा पिक की तरफ हाथ हिला रहा है भुटू जोज, दादी और दादा इतनी दूर से तुम्हें हाथ हिलाते नहीं देख सकते तो ठीक है, हम उन्हें फोन करते हैं हलो दादा पेग, हम आपको हवा महल से देख सकते हैं हमारी तरफ हाथ हिलाईए दादी और दादा हमें हाथ बोल रहे हैं हावा बहर पॉस अच्छा है हावा मड़ी पॉडल्स आज बारिश हो रही है इसलिए पैपा और जॉर्ज बाहर नहीं खिल सकते तैड़ी बारिश रोग गई कि अब हम बार खेल ले जाए हा ठीक है खेलो बाहर दोनों पैपा अगर तुम्हें मिट्टी के गज़ों में कूदना है तो अपने बूट्स पहनने चाहिए जोर्ज को भी पसंद है मिट्टी के गड़ों में कूदना जोर्ज अगर तुम्हीं मिट्टी के गड़ों में कूदना है तो तुम्हें अपने बूच पहने चाहिए पैपा अपने छोटे भाई जोर्ज का ध्यान रखती है जोर्ज आओ कुछ और गड़े ढूंडे पैपा और जोर्ज को खूब मजा रहा है पैपा को मिला है एक चोटा गड़ा जोर्ज को भी मिला है एक गड़ा देखो जोर्ज कितना पड़ा कठा है जोर्ज बड़े कठे में पहले खूदना चाहता है रुको जोर्ज पहले में देख लूँ यह सुरक्षित है या नहीं अच्छा है यह तुम्हारे लिए सुरक्षित है सुरी जोर्ज यह बस मिट्टी तो है पैपा और जोर्ज को मिट्टी के गढ़े बहुत बसंद है आओ जोर्ज हम जाकर डाड़ी को बुलाते हैं अरे यह क्या डाड़ी डाड़ी सोच हम क्या कर रहे थे सोचने दो मुझे तुम लोग टेलिवीजन देख रहे थे क्या नहीं नहीं डाड़ी तुम अभी अभी नहाय हो नहीं नहीं ओ अच्छा तुम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे हाँ हाँ डाड़ी हम मिट्टी के गढ़ों में खेल रहे थे हो और देखो क्या हाल किया है तुमने कोई बात नहीं मिट्टी ही तो है कि चलो जल्दी से साफ कर दे वरना ममी नाराज होंगी जाडी साफ होने के बाद आप और ममी हमारे साथ खेलेंगे ना हाँ सब गार्डन में खेल सकते हैं पैपा और जॉर्ज ने अपने बूर पहन रखे हैं मम्मी और डैडी ने भी इतने बूर पहन रखे हैं पैपा को पसंद है मिट्टी के गड़ों में कूधना सब को पसंद है मिट्टी के गड़ों में कूधना क्या हो डैडी पेग देखो क्या हाल बनाया है आपने ये मिटी ही तो है पेपा और जॉर्ज गार्डन में खेल रहे हैं पेपा तुम्हारे जूते कहां है ओ वो खो गए मुझे लगता है हम उन्हें ढून सकते हैं शायद हमें गार्डन में ढूनना चाहिए हाँ सब पेपा के जूते झूद रहे हैं मामी पेग फूलों में ढून रही है पेपा के जूते वह नहीं है यह हमने सब जगह देखा लेकिन पेपा जूते ङहीं नहीं मिले unpack THE जूते खो गश being अब मेरे पास बहनने के लिए कोई जूता नहीं है。 बिचारी पेपा, तुम्हारे जूते पुराने हो गए थे, हम नए जूते ले आएंगे。 क्या मेरे नए जूते लाल होंगे ममी? बिलकुल लाल होंगे. जोज, मैं नए लाल जूते लेने जा रही हूँ。 ममी पीग और पका मिस राबिट्स के जूतों के दुकान में हैं हलो मिस राबिट Heto विलॉ ममी पेग हमें पके लिए नए जूते खरीदने हैं यू प्लीज बाव दुदमर कमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं पेपा लाड जूते नहीं को में जोर्च और डैड़ी पिग ड्राट्स खेल लहें ओ शाबाज जोर्च डाड़ी डाड़ी मेरे नहे जूते देखिए ये लाल है ओ हाँ ये लाल है मामी आपको अच्छे लगे मेरे नहे जूते हाँ पैपा इन में तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो जॉर्ज, तुम्हें मेरे नए जूते अच्छे लगे? सबको पैपा के नए जूते अच्छे लगे. मुझे अपने नए जूते इतने अच्छे लगे, कि मैं उन्हें कभी-कभी नहीं उतारूंगी. ये नहाने का समय है. पैपा ने नहाते हुए भी अपने नए जूते नहीं उतारे हैं. पैपा ने अपना पाजामास पहन लिया, लेकिन उसने अभी भी अपने नए जूते पहन रखे हैं. पैपा बिस्तर में भी अपने नए जूते पहनना चाहती है. पेपा, क्या तुम पक्का अपनी जूते नहीं उतारना चाहती? मैं अपनी नहीं जूते कभी नहीं उतारूंगी, ममी. ठीक है. गुद नाइट, पेपा और जॉर्ज. गुद नाइट, ममी. गुद नाइट, डाड़ी. गुद नाइट, मेरे छोटे बच्चो. पूरी राथ बारिश होती रही, और अब गाड़न बहुत गीला है. ममी पिग ने अपने बूर्ज पहने है, डाड़ी पिग ने भी अपने बूर्ज पहने है, जॉर्ज ने भी अपने बूर्ज पहने है, पैपा ने अभी तक अपने नए लाल जूते पहन रखे हैं. जॉर्ज गीली घास में खेल रहा है पैपा को गीली घास में खेलना अच्छा लगता है लेकिन वो अपने नए जूते गीली नहीं करना चाहती मैं गीली घास में नहीं खेल सकती जॉर्ज जॉर्ज को मिट्टी के गड़ों में कूदना पसंद है पैपा को गड़ों में कूदना पसंद है लेकिन वो अपने नए जूते मिट्टी में गीले नहीं करना चाहती ममी और डैडी को मिट्टी के गड़ों में उपर नीचे कूदना अच्छा लगता है सब को मिट्टी के गड़ों में कूदना अच्छा लगता है यह पैपा कहां जा रही है पैपा अपने बूट्स पहन रही है अगर मिट्टी के गड़ों में कूदना है तो तुम्हें बूट्स पहनने चाहिए सीक्रिट्स ममी पैपा के लिए एक खास बॉक्स बनाया है पैपा ये बॉक्स सिर्फ तुम्हारे लिए है शुक्रिया ममी ये एक सीक्रिट बॉक्स है तुम्हारी सीक्रिट चीज़े रखने के लिए मैं इसमें कौन सी चीज़ रख सकती हूँ ममी वो तुम खुद ही सोचो पैपा ये तुम्हारा सीक्रिट बॉक्स है मैं जानते हूँ मैं इसमें क्या रख सकती हूँ गूड पर मुझे मत बताना मैं ना आपको बताऊंगी ना जॉज को ना डाड़ी को ये एक सीक्रेट है जॉज ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ये खाली है इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूनना है जॉज पेपा की मदद करना चाहता है नहीं जॉज सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करू तुम बाहर इंतिजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रेट चीजें पसंद की है अब मेरा सीक्रेट बॉक्स भरा है जॉज तुमें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जॉज को जानना है कि पेपा के सीक्रेट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो ग्यस कर सकते हो जॉज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डाइनसौर को रखा है ओ जोज, तुम हमेशा हर चीज़ को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डाडी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे है डाडी यह मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है यह बहुत अच्छा है पैपा इसके अंदर क्या है यह एक सीक्रेट है जोज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूँ हाँ क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर पर है वो है आप भी ना डाड़ी आपको सोच कर बताना चाहिए था क्या तुमने अपनी मम्मी के जूते बॉक्स में रखें नहीं और आप इससे ज्यादा नहीं सोच सकते पैपा को सीग्र मेरे बॉक्स में क्या है ओ जोज के पास क्या है मैंने जोज के लिए भी बॉक्स बनाया था और इसने उसे सीक्रूट चीजों से भर दिया और सिर्फ जोज को पता है कि उसके अंदर क्या है पैपा जानना चाहती थी कि जोज के बॉक्स के अंदर क्या है यह जरूर जोज का खिलोना डायनOSHOW है, नहीं, ज्योर्ज का खिलोना डायनOSHOW ज्योर्ज के आने नहीं है, यह बहुत मुश्किल है, मैं नहीं बता सकती, पैपा को सीकर्ट सब इतने पसंद नहीं है, जितने उसे पहले थे, अगर तुम ज्योर्ज को अपनी बाक्स से एकची दिखाती, तो वो एक, दो, तीन, जोश के पास है ड्रम और पैपा के पास है ट्रमपिट, अच्छा है, इसकी आवाज बहुत अच्छी है, क्या तुम्हारे पास और सीक्रेट चीज़े हैं, जोश के पास एक कस्टड डोनट है, लेकिन पैपा का बॉक्स खाली है, मेरे पास और कुछ भी नहीं है, कोई बात नहीं पैपा, मेरे पास है ये लो, जोश, पैपा, ममी पेग और डैडी पेग सब्सक्रेट, सीक्रेट, ममी पेग ने पैपा के लिए एक खास बॉक्स बनाया है, पैपा, ये बॉक्स सिर्फ तुम्हारे लिए है, शुक्रिया ममी, ये एक सीक्रेट बॉक्स है तुम्हारी सीक्रिट चीजे रखने के लिए कोई साउचो पैपा ये तुम्हारा सीकषेट बॉक्स है मैं जानते हूं किया सकती रखने के लिए गुड़ और मुझे मत बता बहुत बताना मैं ना आपको को बताओंगी ना जलाज को ना लगे ये एक सीक्रिट है जूमना है जॉर्ज पेपा की मदद करना चाहता है नहीं जॉर्ज सिर्फ मुझे पता होगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करू तुम बाहर इंतजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीख्रेट चीजें पसंद की है अब मेरा सीख्रेट बॉक्स भरा है जॉर्ज तुम्हें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जॉर्ज को जानना है कि पेपा के सीख्रेट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो गैस कर सकते हो जोज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में डाइनसौर को रखा है तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुम्हें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डाड़ी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे है डाड़ी ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है ये बहुत अच्छा है पैपा इसके अंदर क्या है ये एक सीक्रेट है जोज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूँ हाँ क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर पर है वो है आप भी ना डाड़ी आपको सोच कर बताना चाहिए था क्या तुमने अपनी मम्मी के जूते बॉक्स में रखे हैं नहीं और आप इससे ज्यादा नहीं सोच सकते पैपा को मेरे बॉक्स में क्या है ओ जोज के पास क्या है मैंने जोज के लिए भी एक बॉक्स बनाया था और इसने उसे सीक्रूट चीजों से भर दिया और सिर्फ जोज को पता है कि उसके अंदर क्या है ओ पैपा जानना चाहती थी कि जोज के बॉक्स के अंदर क्या है यह जरूर ज जोर्ज का खिलोना डाइनाजॉर जोर्ज के बॉक्स में नहीं है। यह बहुत मुश्किल है। मैं नहीं बता सकती। पैपा को सीकेट सब इतने पसंद नहीं है जितने उसे पहले थे। अगर तुम जोर्ज को अपनी बॉक्स से एक चीज दिखाती। तो वो भी तुम्हें अपनी एक चीज दिखाता। ठीक है। लेकिन हमें ऐसा एक साथ करना होगा। यह एक अच्छा एडिया है। तीन गिनने पर तुम दोनों दिखाओ कि तुम्हारे बॉक्स में क्या है। तयार। हाँ। एक, दो, तीन। जोज के पास है ड्रम और पैपा के पास है ट्रमपित। लेकिन पैपा का बॉक्स खाली है। मेरे पास और कुछ भी नहीं है। कोई बात नहीं पैपा, मेरे पास है ये लो। जोर्श, पैपा, ममी पिग और डैडी पिग सब को कस्टर डोनट्स पसंद हैं मेरे पास कोई खास बॉक्स नहीं है मेरे पास एक बहुत अच्छी जगह है अपने कस्टर डोनट्स चुपाने की क्या तुम बता सकते हो कहां आप उसे चुपाने वाले हैं, फ्रिज में नहीं, कहीं उसे ज़्यादा खास, मेरा पेट, स्वादिस्ट और मैं अपना डोनट अपने पेट में चुपाऊंगी और मैं भी क्या शां तुम्पाने वाती हैं एक कस्टर खास, में भी